Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NTA ने नीट का answer key और OMR seat रिलीज कर दी है, उसके रिगार्डिंग एक पब्लिक नोटिस दिया है। तो इसमें हम देखते हैं कि क्या इसकी लास्ट डेट है और क्या-क्या कंडीशनें हैं। तो इसमें जो नीट का एग्जाम हुआ था उसके लिए जो answer key जारी की गई है, इस answer key को चैलेंज करने की जो डेट है वो 17 अक्टूबर 21 रात 9 बजे तक रखी गई है। यानी कि आप 17 तारीख को 9 बजे तक इसको चैलेंज कर सकते हैं। इसमें आप answer key को भी चैलेंज कर सकते हैं और जो आपके OMR रिस्पॉन्स seat है उसको भी आप चैलेंज कर सकते हैं OMR seat को। तो answer seat में जो आंसर NTA ने दिए हैं उनमें आपको ऐसा लग रहा है कि ये आंसर NTA ने गलत दिए हैं, इसका ये आंसर हो सकता है, तो उसको आप चैलेंज कर सकते हैं। चैलेंज के लिए पर क्वेश्चन वन थाउजेंड रुपीज पे करना होगा। जैसे मान लो एग्जाम्पल के तौर पर आप 3 क्वेश्चन को चैलेंज कर रहे हैं तो आपको थ्री थाउजेंड रुपीज डिपॉजिट करना होगा चैलेंज के लिए। तो इस प्रकार से आप चैलेंज कर सकते हैं और OMR को भी आप चैलेंज कर सकते हैं। OMR में आपको ऐसा लगता है कि आपने OMR में क्वेश्चन का आंसर सही फिल किया है लेकिन रिस्पॉन्स सीट में NTA ने वो आंसर गलत उठाया है, तो आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए चैलेंज के लिए पर क्वेश्चन टू हंड्रेड रुपीज पे करना होगा। तो ये पेमेंट आप 17 अक्टूबर को रात 10 बजे तक कर सकते हैं। इसके बाद में ये स्वीकार नहीं होगा, ऐसा NTA ने लिखा है अपने पब्लिक नोटिस में। तो ये एक जानकारी थी छोटी सी। इसमें ये प्रोसीजर भी बताया गया है कि आप कैसे कैसे इसको चैलेंज कर सकते हैं। तो इसके चैलेंज के लिए मैं अलग से एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि आपने कैसे answer key चेक करनी है और कैसे आंसर को चैलेंज करना है, कैसे OMR चेक करनी है और कैसे OMR seat को चैलेंज करना है। तो इसका स्पेशल मैं वीडियो बना दूंगा। आपने इसमें चैलेंज करने के बाद में आपने इसका रिसिप्ट का प्रिंट आउट जरूर ले लेना है। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।